Hello everyone, finally जो है एमसीसी ऑल इंडिया काउंसलिंग के सेकेंड राउंड का जो चॉइस फिलिंग है उसका डेट इंक्रीज़ हो गया है, क्योंकि कुछ कॉलेजेस हैं, सात से आठ कॉलेजेस हैं जिसमें सीट जो है वो इंक्रीज़ हुआ था, ठीक है। यूपी में कुछ कॉलेजेस ऐड हुए हैं, ठीक है। उसका पूरा डिटेल वीडियो मैंने बना दिया था कि किस कॉलेजेस में सीट इंक्रीज़ हुई है, कौन-कौन से नए कॉलेजेस जो हैं वो ऐड हुए हैं, उस पर पूरा डिटेल वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर के देख लीजिए। फाइनली जो है सेकेंड राउंड के सीट अलॉटमेंट में जो है उसका नया डेट आ गया है, डिले हो जाएगा। इसके साथ साथ जो स्टेट है, जैसे कि बिहार स्टेट काउंसलिंग है, उसका जो है सोलह तारीख को रिजल्ट आना है, फिर वो भी डिले हो जाएगा, ठीक है। इस वीडियो में चॉइस फिलिंग के सेकेंड राउंड काउंसलिंग शेड्यूल के बारे में डिटेल में जानेंगे और एक स्टेट का नया काउंसलिंग शेड्यूल जो है उसके बारे में भी डिटेल में हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आने वाले हर एक वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। बच्चों, ये लिस्ट जो है आप एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन सेक्शन में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए notification for extension for choice filling of second round, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक पीडीएफ जो है वो ओपन हो जाएगा। इस पीडीएफ में सेकेंड राउंड काउंसलिंग से रिलेटेड पूरा इन्फॉर्मेशन दिया गया है, ठीक है। देखिए ये कॉलेजेस के बारे में है, ठीक है, कि कौन-कौन से कॉलेजेस जो हैं वो ऐड हुए हैं, ठीक है। टोटल आठ कॉलेजेस हैं, अ, अ, कुछ कॉलेजेस मुजफ्फरपुर में है, कुछ नागपुर में है, राजस्थान में है, ठीक है। उसके बाद क्या है कि यहाँ पे extension of schedule with newly added seat, ठीक है। यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए सोलह तारीख तक जो है, नून ऑफ सोलह तारीख PWD portal is activated and will be available up to सोलह नून, ठीक है। सोलह तारीख तक जो है आप लोग चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। Facility resignation without forty five is provided and will be available up to ग्यारह ए एम टू, ठीक है, ग्यारह ए एम तक सोलह तारीख तक आप लोग जो है वो चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। ये जो है आपका फर्स्ट राउंड का शेड्यूल था, ठीक है। उसके बाद सेकेंड राउंड से आपको देखना है, ठीक है। देख सकते हैं आपको छः तारीख से लेकर के सोलह तारीख के ग्यारह पचपन पी एम तक जो है आपकी चॉइस फिलिंग होगी। उसके बाद चॉइस लॉकिंग जो है वो अवेलेबल होगा। सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जो है वो उन्नीस तारीख को आएगा आपका सेकेंड राउंड का ऑल इंडिया कोटा का, ठीक है। उसी तरीके से थर्ड राउंड का भी सेम चीज़ें हैं। थर्ड राउंड का रजिस्ट्रेशन पेमेंट जो होगा वो तीन से आठ अक्टूबर तक होगा और रिजल्ट आपका ग्यारह अक्टूबर को आएगा, ठीक है। सेम जो है वो शेड्यूल चेंज हो चुका है। अगर आप लोगों ने इस शेड्यूल के पीडीएफ को नहीं देखा है तो जाकर के हमारे व्हाट्सएप चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप में इसको चेक कर सकते हैं या ऑफिशियल वेबसाइट से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब बच्चों आते हैं स्टेट काउंसलिंग शेड्यूल के ऊपर।
वहीं अगर स्टेट काउंसलिंग शेड्यूल की बात करें तो वहाँ पे देख सकते हैं सेकेंड राउंड का जो सीट अलॉटमेंट है, ठीक है, वो आपको स्टेट काउंसलिंग के लिए जो है वो 11 से 27 दिया गया है। हालांकि बिहार में जो है 16 को सेकेंड राउंड सीट अलॉटमेंट आना था, लेकिन ऑल इंडिया की वजह से ये फिर थोड़ा सा डिले होने के चांसेस हैं। थर्ड राउंड का सेम है 9 से 18 अक्टूबर थर्ड राउंड, ठीक है। उसके बाद then stray vacancy round 25 से 29 अक्टूबर के बीच होना है, ठीक है बच्चों। तो ये पूरा आपको काउंसलिंग शेड्यूल है। जो भी इस नोटिफिकेशन अगर आपको नहीं मिल रहा है तो हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप में आपको ये सारा पीडीएफ डॉक्यूमेंट जो है वो अवेलेबल होके मिल जाएगा। आप लोग जो भी बच्चे न्यू कॉलेजेस चॉइस फिलिंग में ऐड नहीं किए हैं तो अभी भी आपके पास टाइम है 16 तारीख तक का, जाके चॉइस फिलिंग में जो 8 कॉलेजेस न्यू ऐड हुए हैं, कॉलेज में सीटें बढ़ी हैं, तो आप लोग जा कर के चॉइस फिलिंग में न्यू कॉलेजेस को ऐड कर सकते हैं, जिन बच्चों का जो है वो कुछ नंबर कम थे ऑल इंडिया फर्स्ट राउंड के कटऑफ से, ठीक है। चलिए तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।